हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA program and BA honours के लिए जो आपका yoga philosophy and practice subject होता है, इसका VAC सब्जेक्ट करने वाले हैं, यानी कि VALUE ADDITION COURSE. और बच्चे इसमें हम सेकंड यूनिट का चैप्टर फोर्थ करने वाले हैं जिसका नाम है चक्र साधना। semester 1 में, 2 में, 3 में, 4 में या 5 या 6 में भी आपको ये सब्जेक्ट मिल सकता है। VAC में आपको ये सब्जेक्ट मिलेगा और आपको एक ना एक बार पढ़ना ही होगा, ठीक है। तो चलिए एक बार सिलेबस को देख लेते हैं। देखिए इसमें टोटल 3 यूनिट है, यूनिट 1, यूनिट 2 और यूनिट 3, और हर यूनिट में दो दो चैप्टर है, यानी कि टोटल आपके 6 चैप्टर हैं। इसमें से आज हम चक्र साधना यानी कि फोर्थ चैप्टर में आ गए हैं और इसको कंप्लीट कराने के बाद आपकी ये 2 चैप्टर और बचेंगे, इसको भी मैं जल्दी करा दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप है हमारा एकलव्य स्नातक 1 के नाम से, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे मैं ये जो आप वीडियो देख रहे हो उसकी इसकी पीडीएफ डाल दूंगा, ठीक है। तो आप वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है। आपको कुछ पूछना हो तो आप मुझे एकलव्य स्टडी पॉइंट, ये मेरा यूज़र नेम है इंस्टाग्राम पे, आप मुझे इस पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई करने का प्रयास करूँगा। अब बात करते हैं इस वाले चैप्टर में कौन से टॉपिक हमको पढ़ने हैं। तो देखिए ये सारे के सारे टॉपिक जो हैं हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ने हैं। आप इसको वीडियो को पॉज करके टॉपिक को देख सकते हो, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे और डिटेल में समझते हैं। देखिए ये जो चैप्टर है ना, ये जो सब्जेक्ट है, इसको आपने पहले कभी नहीं पढ़ा होगा और यहाँ पे ये इतना ज़्यादा डीप है, इतना ज़्यादा डिटेल में है कि आपको समझने में दिक्कत आएगी, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो देखिए हम योग साधना करते हैं, प्राणायाम करते हैं, समाधि और योग के कई सारे अंग हैं जो कि हमने लास्ट में अष्टांग योग वगैरह पढ़ा था, इससे पहले वाली यूनिट वहाँ पे आपको बताया था। इसी में से एक साधना चक्र भी होता है, ठीक है, एक साधना का तरीका होता है। इसमें अगर हम देखें तो हमारे शरीर में टोटल 7 चक्र हैं। आप देखो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 और 7। आप याद रखें ऊपर से नीचे की तरफ नहीं जाना है, ठीक है, बल्कि नीचे से ऊपर की तरफ जाना है। तो जो सबसे पहला चक्र होता है इसको मूलाधार चक्र कहा जाता है। फिर दूसरे नंबर पे जो चक्र होता है इसको स्वाधीन, स्वाधिष्ठान चक्र कहा जाता है। तीसरे नंबर पे आपको ये जो चक्र दिख रहा है जो आपके नाभि के पास होगा, ठीक है, पहला कहाँ होगा आपके बिल्कुल नीचे है ये, सेकंड आपके यहाँ पे आ रहा है, थर्ड आपके कहाँ पे आ रहा है ये नाभि के पास आ रहा है, पेट के पास, फिर फोर्थ जो है आपके हृदय के पास आ रहा है, फिफ्थ जो है आपकी गर्दन के पास आ रहा है, सिक्स जो है आपकी आंखों के बीच में जहाँ पे तिलक लगाते हैं वो वाला माथे वाले हिस्से में आ रहा है, सेवन्थ पॉइंट जो आपके ब्रेन यानी कि दिमाग ऊपरी हिस्से में आ रहा है। तो ये सारे के सारे पॉइंट, सारे के सारे पॉइंट जगाए कैसे जाते हैं इस किसी योग साधना के द्वारा, वही इस चैप्टर में बताया गया है, ठीक है। और इन सभी जो चक्र होते हैं इन सबके नाम है। नाम क्या है देखो आप देख सकते हो कि सभी चक्रों को नाम दिया गया है। इन्हीं चक्रों के बारे में हमको इस चैप्टर में पढ़ना है, इसके क्या लाभ हो सकते हैं इसको जानना है, ठीक है।
तो चलिए समझते हैं। देखिए, सप्त चक्र साधना, जो मानव शरीर है यानी हमारा हमारा जो शरीर होता है उसमें प्राणों को प्रवाहित करने वाली असंख्य नाड़ियां हैं। हमारे शरीर में असंख्य नाड़ियां हैं जिससे हमें प्राण मिलते हैं। इसमें पंद्रह जो नाड़ियां हैं वो प्रमुख हैं, ठीक है। असंख्य नाड़ियों में से पंद्रह जो हैं वो प्रमुख है। अब इन पंद्रह नाड़ियों में से भी तीन जो हैं वो मुख्य मानी जाती है। एक होती है सुषुम्ना, फिर इड़ा और पिंडला। ये थोड़े से नाम आपको याद करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी क्योंकि ये सब्जेक्ट ऐसा है आपने कभी पढ़ा भी नहीं होगा तो ये आपको याद भी नहीं रहेंगे, तो इसको थोड़ा सा ध्यान दें कि ये जो मतलब नाड़ियाँ तो असंख्य हैं लेकिन उसमें से पंद्रह जो हैं प्रमुख है और पंद्रह में भी तीन जो हैं वो मुख्य मानी जाती हैं। वो तीन मुख्य कौन कौन सी है? सुषुम्ना, इड़ा और पिंडला, ठीक है। अब आगे समझते हैं इनका, जिनका योग से विशेष संबंध है। इन नाड़ियों का हमारी जो योग क्रिया होती है उससे विशेष संबंध होता है। इन तीनों नाड़ियों में सुषुम्ना जो है वो सबसे श्रेष्ठ है, ठीक है। अब तीन जो बताई थी इसमें भी सबसे श्रेष्ठ कौन सी है? सुषुम्ना। ये नाड़ी जो है ये अति सूक्ष्म नली के समान है, बिल्कुल छोटी सी नली की समान है। ये कहाँ पे होती है? जो हमारा मल द्वार होता है इसके निकट रीढ़ की हड्डी के भीतर से होती है, ठीक है। जो आप अपने बैक साइड में देखोगे जहाँ पे आपकी रीढ़ की हड्डी जहाँ पे ख़त्म हो रही है, ठीक है, जिस जगह पे ख़त्म होगी पीछे की साइड से, वहाँ पे ये होती है। और इसी ठीक है, यहीं पे ये होती है और यहाँ की हड्डी से भीतर से होती हुई मस्तिष्क के ऊपर तक जाती है, यानी पीछे से ये होते हुई सीधा मस्तिष्क के ऊपर तक जाती है, बिल्कुल इस तरीके से। और इसी मल द्वार, ये जो गुदा स्थान होता है, इसके पास, इसके बाईं यानी इसके लेफ्ट साइड में और इसके जो राइट साइड है, ठीक है, दोनों ही साइड में इड़ा और बाईं साइड में इड़ा हो जाएगा और दाहिनी साइड में यानी राइट साइड में पिंडला हो जाएगा, ठीक है। यानी कि आप ये देखो, ये इड़ा जो है ये आपके कहाँ पे हो रही है? बाईं साइड में हो रहा है और ये पिंडला जो है ये दाईं साइड में हो रहा है। और यहाँ पर भौं, जो हमारी भौं होती है उसके भूमध्य के बीच में ये तीनों नाड़ियाँ जो है आपस में मिल जाती हैं इधर आके, ठीक है, इधर आके तीनों नाड़ियाँ जो है आपस में मिल जाती हैं। तो ये थोड़ा सा टफ होगा आपके लिए याद करना, समझना, लेकिन आप समझिए कि देखिए असंख्य नाड़ियाँ हैं, उसमें से पंद्रह जो है प्रमुख है, पंद्रह में से तीन प्रमुख है और तीन में से सर्वश्रेष्ठ जो है वो सुषुम्ना है। सुषुम्ना जो होती है हमारी जो रीढ़ की हड्डी जहाँ खत्म होती है वहाँ पे होती है, वहाँ से दो और शुरू होती है जो कि ब्रेन की तरफ की जाती है और भौं के आसपास आके मिलती है, ठीक है। लेफ्ट और राइट में इड़ा और पिंडला, इस तरीके से ये डिवाइड है। इतना आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। इन तीनों नाड़ियों में क्रम से अगर बात करें, सुषुम्ना को सरस्वती कहा गया है। देखो कितनी वैल्यू दी गई है। सुषुम्ना जो है उसको सरस्वती कहा गया है, ईड़ा को गंगा कहा गया है और पिंडला को यमुना कहा गया है। यानी गंगा, यमुना, सरस्वती, इस तरीके से इनको माना जाता है।
और गुदा के निकट जो हमारे पीछे जहाँ पे हमारे ये जो हमारी रीढ़ की हड्डी खत्म होती है वहाँ पे गुदा के निकट यहाँ पे ये तीनों जो नाड़ियाँ हैं ये अलग अलग होती हैं और इसको मुक्त त्रिवेणी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे तीनों क्या हो जाती हैं, अलग हो जाती है, मुक्त हो जाती है, ठीक है। और भूमध्य में जहाँ तीनों आपस में दोबारा से मिलती है उसको युक्त त्रिवेणी कहा जाता है। एक जगह मुक्त त्रिवेणी और एक जगह युक्त त्रिवेणी, दोनों मिलते जुलते नाम है, आप कंफ्यूज नहीं होना। एक जगह क्या है वो एक दूसरे से अलग हो जा रही है तो दूसरी जगह वो तीनों आपस में मिल जा रही है, ठीक है। प्राण शक्ति निरंतर इड़ा और पिंडला नाड़ियों के जो श्वास और प्रवास, श्वास प्रवास मैंने आपको कल बताया था कल की वीडियो में कि सांस लेना और सांस छोड़ना, उसको श्वास और प्रवास कहा जाता है, ठीक है। इसके रूप में ये प्रवाहित होती रहती है। जब हम बाईं नासिका, अपनी नाक में से बाईं ओर से सांस को अधिक गति से चलाते हैं, यानी हम बाईं अपनी नाक की तरफ से सांस को तेजी से लेते हैं तो इसे इड़ा या चंद्र स्वर कहते हैं। लेकिन जब हम राइट साइड से, यानी दाहिने का मतलब है राइट, जब हम राइट साइड से जो हमारी नासिका है उसमें श्वास को जब अधिक गति से चल रही हो तो उसे पिंडला या सूर्य स्वर कहा जाता है। जब दोनों दोनों ही नाकों से, लेफ्ट और राइट दोनों से समान गति में हमारी जो सांस है वो चल रही होती है तो उसको सुषमा स्वर कहते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा हो। बाकी ये है आपके लिए याद करना काफ़ी मुश्किल, तो आप वीडियो को दो बार तीन बार देखोगे तो आपको कुछ कुछ चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। आगे है ये आसान, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन ये जो शब्द है ना ये याद कर पाना बहुत मुश्किल है। आगे देखते हैं, सुषुम्ना के अंतर्गत क्या है, छोटी छोटी नाड़ियाँ आ जाती है। सुषुम्ना के अंदर एक वज्र नाड़ी है, वज्र नाड़ी के अंदर चित्रणी नाड़ी है, उसके अंदर ब्रह्म नाड़ी है। तो कई तरीके से नाड़ियाँ, और इनका क्या है, एक मकली मकड़ी की तरह इनका एक जाल होता है। ये कहीं ना कहीं ये नाड़ियाँ जो है हमारे जो शरीर होता है उसमें सत्व गुण प्रधान होती है, प्रकाशमय, अद्भुत शक्तिशालियाँ होती हैं। और इन शक्तियों के केंद्र को क्या कहा जाता है, चक्र कहा जाता है, ठीक है। हमारे शरीर में, सभी के शरीरों में ये नाड़ियाँ आपको मिलती हैं। अब ये सात प्रकार की होती है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही ये बता दिया था, यहाँ पे इमेज में आप देख पा रहे हो सात प्रकार की होती है, वही आपको यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। ध्यान से देखो, मूलाधार, स्वादि, और इसको कहाँ से शुरू करते हैं, नीचे की तरफ से, पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पांचवें, छठे, सातवें, इस तरीके से देखा जाता है, ना कि ऊपर से। याद रखना गलत हो जाएगा नहीं तो। ये इस तरीके से सात हैं। और समझते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले जो सबसे निचला जो होता है मूलाधार, ठीक है, जो हमारे पैरों के पास हमारे गुदा मार्ग के नीचे होता है, इसको देखते हैं, इसको मूलाधार चक्र कहते हैं। अब ये चक्र साधना कैसे होती है इसको समझते हैं। देखिए ये जो चक्र है, ये जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है, आप अपने पीछे हाथ लगाओ, रीढ़ की हड्डी जो है उसको बिल्कुल निचले हिस्से में पहुंच जाओ जहाँ पे वो खत्म हो रही है, इस जगह पे, ठीक है। तो निचले अंतिम छोर के पास मलद्वार और जननेंद्रिय के बीच जो आपका एनस एरिया होता है उसके बीच में ये चक्र गुदा अस्थि के निकट स्थित होता है, ठीक है, बिल्कुल गुदा अस्थि के पास ये होता है। और इस इस स्थान को क्या बोलते हैं, हरि का द्वार कहा जाता है। यहीं से इड़ा, पिंगला और सुषुम्ना पहली बार आपस में मिलने के बाद अलग अलग हो जाती है। इसको मुक्त त्रिवेणी कहा जाता है, मैंने आपको पहले बताया था।
ठीक है। और यहाँ पे ब्रह्म ग्रंथि का निवास होता है। तो यहाँ पे हमने क्या समझा कि जहाँ पे हमारी रीढ़ की हड्डी खत्म हो जाती है, ठीक है, उसके नीचे जो, जो जगह है उसको हरि का द्वार कहा जाता है और यहाँ पे मूलाधार चक्र होता है। इस चक्र की साधना सिद्ध होने पर ब्रह्म ग्रंथि खुल जाती है। जिस व्यक्ति ने इस साधना को सिद्ध कर लिया उसके ब्रह्म ग्रंथि खुल जाती है। ब्रह्म ग्रंथि अगर खुल जाए तो क्या होगा, तो उसको कई तरह के शारीरिक लाभ होंगे, ठीक है। इस चक्र के क्रियाशील होने पर साधक, जो व्यक्ति जो साधक है जिसको कर रहा है, उसके भीतर पृथ्वी के गुण जैसे कि स्थिरता हो जाएगी, निश्चलता हो जाएगी, वो दृढ़ हो जाएगा, क्षमा और सहनशील होने लगेगा, ऐसा व्यक्ति हो जाता है। शारीरिक स्तर पे देखें तो उसकी हड्डी, मांसपेशी, नस, नाड़ी, ऐसे दोष, ऐसी कमियां जो होती हैं वो ठीक हो जाती है। ये सब आयुर्वेद के अनुसार है, ठीक है। तो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि हमारे शरीर में इतने चक्र होते हैं, उन चक्र का क्या क्या इस्तेमाल होता है, क्या वो चक्र कभी जागृत भी किए जा सकते हैं। आपने टीवी में, फिल्मों में देखा जरूर होगा, लेकिन आप यहाँ पे समझिए कि इसके क्या लाभ हो सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं चक्र साधना विधि। अब सात के सात चक्र हैं, सबकी एक विधि है। अब उस विधि को देखोगे तो फिर उसके लाभ भी देखने पड़ेंगे, तो मोटा मोटा समझेंगे, ठीक है, डीप नहीं घुसेंगे नहीं तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। देखो, इस चक्र की साधना अगर करनी है तो उसके लिए हमको एक निश्चित जगह पे एक निश्चित समय में आसन लेकर बैठना है। आसन मैंने आपको कल की वीडियो में बता रखा है, ठीक है, लास्ट वीडियो में। एक निश्चित समय में हमको बैठना है। सबसे पहले आसन में बैठेंगे, चार पाँच मिनट तक अपने शरीर का जो नीचे से ऊपर तक का जो हिस्सा है उसका मानसिक रूप से अवलोकन करेंगे और अपने आप को बिल्कुल स्ट्रेस फ्री बनाएंगे, क्योंकि जब तक हम तनाव मुक्त नहीं होंगे ना तब तक हम साधना कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। मन को बिल्कुल शांत करना है, शरीर और मन को स्थिर करना है, एकदम शांत करना है, और अपनी जो सांस है, सांस जो हम ले रहे हैं, सांस जो हम छोड़ रहे हैं, उसका अवलोकन करना है। गहरी लंबी सांसें लेना है, फिर उसको भरना है, फिर छोड़ना है, ठीक है। इस तरीके से जो हमारा मूलाधार चक्र है, यानी हमको ध्यान रखना है, अपने इमेजिन करना है कि हमारे जो रीढ़ की हड्डी के नीचे जो सबसे हिस्सा है उसको मूलाधार चक्र कहते हैं, वहाँ से लेके ऊपर ब्रेन तक एक नाड़ी जा रही है, वो हमें मतलब इमेजिन करना है, कल्पना करनी है। इस तरीके से ये चक्र जो है जागृत होता है। और आप सोचोगे कि आप बैठ के सुबह इस तरीके से कर लो तो ऐसे नहीं होगा। इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा। जो ऋषि मुनि होते थे, जो दिन रात अपने जंगलों में जाके घर परिवार सब त्याग कर जो अभ्यास करते थे, वो कहीं ना कहीं इनको जागृत कर पाते थे, ठीक है। एक आम इंसान इसको आसानी से जागृत नहीं कर सकता, ये भी ध्यान रखिए। और डेली हमें चार से पाँच मिनट तक इसका प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद जो मूलाधार चक्र होता है, ठीक है, उस पर ध्यान, उसके मतलब उस पर ध्यान का अभ्यास हमें शुरू करना है। तब जाके कहीं ना कहीं हम इसके अभ्यास के लिए कुछ मंत्र वगैरह होते हैं उसका जप करना होगा, तब इन चीज़ों को हम समझ पाएंगे। तो ये तो उसका साधना का तरीका हो गया। अब इसके क्या लाभ है, मान लो अगर कोई इस, इस लेवल पे पहुंच जाता है तो उसके लाभ क्या होंगे। तो देखिए, जब साधक इस चक्र के स्थान पर ध्यान लगाएगा तो उसको कुंडलिनी शक्ति जो होती है उसका ज्ञान हो जाएगा और वह उसको जागृत कर पाएगा। और ये जब जागृत हो जाएगी तो साधक जो है उसको सिद्धियां प्राप्त होगी। सिद्धियां एक तरह से वरदान टाइप की आप मान लो, कई तरह की सिद्धियां होती हैं।
ठीक है। जैसे कि उसके अपने प्राण, अपना मन, अपना वीर्य, इस पे नियंत्रण हो जाएगा, यानी अपने प्राण पे वो नियंत्रण कर पाएगा, अपने मन, क्योंकि मन जो है हमारा चंचल होता है, ठीक है। मन को अपने कंट्रोल में कर पाना बहुत मुश्किल है। जो व्यक्ति इस, इसकी साधना कर सकता है, इस चक्र को जगा सकता है, वो अपने मन को भी नियंत्रित कर पाएगा। वीर्य, वीर्य आप देखते हो कि आज के समय में क्या होता है कि वीर्य को नष्ट कर दिया जाता है, ठीक है। बहुत सारे युवा जो होंगे वो नष्ट करते होंगे वीर्य को, जबकि वीर्य को हमको बचा के रखना चाहिए, ठीक है। तो वीर्य जो है इस पर कंट्रोल नहीं होता लोगों का, तो वो कहीं ना कहीं इसको निकाल देते हैं, या जैसे भी आप समझ रहे हैं, मैं ज़्यादा डीप नहीं जाऊँगा। तो इन सब चीज़ों को कहीं ना कहीं हमारे अंदर इतनी शक्ति आती है कि हम इन सबको कंट्रोल कर सकते हैं, अपने आप को कंट्रोल कर सकते हैं। अपना भूत, अपना वर्तमान, अपना भविष्य का हमको ज्ञान होने लग जाता है, हमें सहज आनंद की अनुभूति होने लग जाती है, ठीक है। और हमारी आध्यात्मिक यात्रा भी शुरू यहीं से होती है। सबसे पहले इसी चक्र को जगाया जाता है। ये चक्र कौन सा होता है, मैंने आपको वीडियो में बताया था, ये जो सबसे पहला चक्र होता है इसकी बात चल रही है, ठीक है। इसके बाद आएंगे हम सेकंड चक्र पे। तो आप देखो, ये आपको समझ में आया, दूसरे नंबर पे है स्वाधिष्ठान चक्र। ये दूसरा स्टेप है, पहला चक्र था, उसके बाद दूसरे नंबर पे आ जाता है, ठीक है। इसमें साधक जो है वो उसका जो ध्यान का केंद्र होगा वो स्वाधिष्ठान चक्र होगा, जो सेकंड नंबर पे आता है। ये हमारे पेट के निचले भाग में होता है, ठीक है। जैसे हमारे आंतें, प्रजनन अंग और हमारा जो मूत्राशय वगैरह उसके आसपास की जो चीज़ें उसको नियंत्रण करता है ये। और इसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए भी हमें कहीं ना कहीं एक प्राणायाम वाली स्थिति में बैठना होगा और फिर करना होगा। और ये जो इस चक्र को जगा लेता है उसकी काम इच्छा, जो सेक्स को लेकर जो उसकी इच्छा होती है, उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल कर सकता है वो, ठीक है। और इसके सक्रिय होने पर साधक जो है वो कोमलता, शीतलता और निडरता जैसे उसके अंदर गुण आने लग जाते हैं। तो इसकी विधि क्या है, विधि में सब में क्या है, सभी की विधि एक जैसी है, यानी कि चक्र साधना से पहले किसी एक शास्त्रीय आसन में आपको बैठ जाना है, किसी पवित्र स्थान पे, शांत जगह पे, एकांत में। मैंने आपको बताया था कल की वीडियो में कि हमें बिल्कुल जब भी साधना करनी है तो एकांत स्थान पे बैठना है। और प्रतिदिन साधना का एक समय स्थान निश्चित होना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि एक एक बार सुबह पाँच बजे बैठ गए, एक बार सुबह दस बजे बैठ गए, एक बार आठ बजे, ऐसे नहीं। ब्रह्म मुहूर्त में सुबह साढ़े तीन बजे के बाद से लेके सुबह पाँच छः बजे तक तक के बीच में ही ये सब करना अच्छा रहता है, ठीक है। चक्र साधना से पहले चार पाँच मिनट तक हमको क्या करना है, अपना मानसिक अवलोकन करना है, अपनी सांस का, अपने शरीर का, अपने मन का, इन सब चीज़ों का, जो मैंने आपको लास्ट में बताया था, सब में एक जैसा ही है, साधना विधि सब में एक जैसी है, ठीक है। इसके बाद लाभ क्या होगा, अब देखो ये कौन से अंगों को टारगेट कर रहा है। देखो आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे कौन से अंग है आपके, ये आपके जो गुप्त अंग होते हैं, प्राइवेट पार्ट हो जाएंगे, आपका पेट वाला हिस्सा हो जाएगा, पेट के नीचे वाला हिस्सा हो जाएगा, मूत्राशय वाला हिस्सा हो जाएगा। इन अंगों को क्या करेगा ये आ, कहीं ना कहीं इसको टारगेट करता है। तो आपको लाभ भी जो मिलेगा वो इन्हीं अंगों में मिलेगा, ठीक है। तो देखते हैं, लाभ क्या है? जब ये चक्र जागृत हो जाता है तो साधक जो है उसको शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक तीनों ही प्रकार की उपलब्धि होने लगेगी। जो हमारे जननेंद्रिय रोग है वो धीरे धीरे ठीक होने लग जाएंगे। हमारे शरीर में जो खून का खून जो दौड़ता है वो भी ठीक होने लगेगा, ठीक है। काम, क्रोध, भय, निद्रा जैसी जो ये समस्याएं आ रही हैं ये सब दूर होने लग जाएंगी। ब्रह्मचर्य का पालन भी हम कर पाएंगे। अपने काम जो विजय है, उस काम विजय का मतलब है जो अपनी सेक्स के प्रति जो हमारी इच्छा होती है उसको भी हम अपने कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ होगा इसके लाभ। इसके बाद बात करते हैं तीसरा, मणिपुर चक्र साधना। ये तीसरे नंबर पे आएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। ये कहाँ पे होता है? ये पेट के पास होता है। मैं वापस से दिखा देता हूँ आपको, देखो पेट के पास है, ठीक है। नाभि जो होती है ना हमारी, नाभि के पास होता है। तो ये चक्र जो है ये मेरुदंड यानी कि पीछे की साइड से देखो तो मेरुदंड के आसपास होगा, नाभि के पीछे वाला हिस्सा होता है ये। और ये अग्नि तत्व प्रधान होता है। इसका अर्थ होता है मणियों का नगर, ठीक है। इस चक्र में अग्नि के सभी गुण विद्यमान होते हैं। अग्नि में ऊपर की ओर जाना, शुद्धिकरण, प्रकाशित करना, चमकना, ऊर्जा देना, ऐसे गुण होते हैं। जो इसको इसको साधना की विधि क्या है? पद्मासन में बैठ जाना है, ज्ञान मुद्रा में बैठ जाना है, दो तीन मिनट अपने शरीर और को क्या करना है, सिर से चोटी तक और पैर के अंगूठे से लेकर सिर की चोटी तक और सिर से सिर की चोटी से पैर के अंगूठे तक अपने पूरे मानसिक अवलोकन करना है कि कौन सी नाड़ी कैसे काम कर रही है, ये सब हमें सोचना है, ठीक है। और इसके बाद इसके लाभ क्या होंगे? लाभ देखो, जिगर, हमारा जिगर मतलब लीवर से है, ठीक है, पित्ताशय, आमाशय और हमारी तिल्ली, अग्नाशय, इन सभी अंगों पर क्या करता है, ये असर करता है। पेट संबंधी जो विकार होते हैं वो ठीक होने लग जाते हैं, क्योंकि ये चक्र जो है ये भगवान विष्णु, देवी लक्ष्मी, इनसे रिलेटेड है। और तो ये इसके कुछ लाभ हो गए। इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद आता है अनाहत चक्र। ये हमारा चौथे नंबर का चक्र है, ठीक है, नीचे से चौथे नंबर पे आएंगे। ये हमारे हृदय के आसपास होगा। एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ। देखो चौथा जो चक्र है हमारा ये हृदय के आसपास आता है, ठीक है। तो इसको देखते हैं। ये सुषुम्ना नाड़ी में हृदय के पीछे जो रीढ़ पर स्थित होता है, ये हमारे शरीर में जो रीढ़ होती है जहाँ हृदय की स्नायु जाल का जो गुच्छ बनता है वहाँ पे ये होता है। और ये हमारे कहीं ना कहीं जो हमारे खून की जो दौड़ान होती है उसको ठीक करता है, हमारे हृदय, हमारे फेफड़े, हमारी भुजाओं को नियंत्रण में रखता है, ठीक है। कहीं ना कहीं ये वायु के लिए भी एक अच्छा तत्व है। इसकी साधना की विधि वही है, पद्मासन वगैरह में बैठ जाओ, सुबह के समय बैठ जाओ, दो से पाँच मिनट गहरे लंबे सांस लेने हैं, अपने पूरी नाड़ियों का अवलोकन करना है, ठीक है, पूरे पोजीशन ले लेनी है। इसके बाद लाभ क्या होगा? अगर मान लो ये चक्र जागृत हो जाता है तो इसके जागृत होने से क्या लाभ होगा? तो जौन से अंगों के पास है ना उन अंगों को फ़ायदा पहुंचाएगा। जैसे रक्त को शुद्धि करेगा, रक्त के भ्रमण को, क्योंकि हृदय के पास है ना, हृदय का काम क्या है? रक्त को साफ करना, रक्त को इधर पूरे शरीर में पहुंचाना, तो ये काम करेगा, हृदय का सही करेगा, फेफड़ों को सही करेगा, श्वसन प्रणाली को ठीक करेगा, हृदय रोग, दमे के रोग, ठीक है, हाई जो ब्लड प्रेशर होता है या जो डिप्रेशन होता है, इससे ही हमें निकालेगा, शांत और एकाग्र बनाएगा, अंतर्मुखी होने लगेगा अगर इंसान इंट्रोवर्ट हो जाता है इसको करने से।
ठीक है, प्रेम, शांति, करुणा, मित्रता ऐसे स्रोत बनने लगेंगे, लोगों के साथ व्यवहार बदलने लगेगा। ये चीज़ें ना अगर सच में करने लगे और सच में जागृत हो जाए तो बिल्कुल ही दुनिया बदल जाती है। इसीलिए जो योगी होते थे उनको दुनिया भर में किसी चीज़ का कोई मोह माया नहीं होता, ठीक है। अब देखोगे आज के समय में हम लग्जरी की तरफ भागते हैं, लेकिन जो ऋषि मुनि थे वो लग्जरी को छोड़कर एकांत की तरफ भागते थे। तो अगर ये सारी चीज़ें कर लेते हैं ना तो आप दुनिया की ये जो सुख दुख है कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपको किसी चीज़ से, बिल्कुल कूल रहोगे। तो ये है। इसके बाद पांचवा पॉइंट है विशुद्धि चक्र साधना। अब ये क्या था, ये गले के आसपास पड़ रहा था, मैंने आपको बताया था। तो गले के आसपास पड़ेगा तो गले के आसपास की ही चीज़ों को फ़ायदा पहुंचाएगा। विधि क्या है, वही पद्मासन और तीन से पाँच मिनट बैठ जाना है, जैसा जैसा आपको बताया था सेम सब में यही चलेगा साधना में। लाभ क्या होते हैं इसके, लाभ देखो गले के आसपास है तो जो हमारी थायराइड की ग्रंथि है या पैराथायराइड है या जो हमारे गले में टॉन्सिल होते हैं, टॉन्सिलाइटिस जो ख़राब हो जाते हैं वहाँ पे गले में दिक्कत होने लग जाती है, या फिर जो ई एन टी आप कान नाक आँख वाला जो सिस्टम होता है इसको दांत जीवा इन सब के जो दोष होते हैं उसको ठीक करता है, ठीक है। हमारा जो मोटा शरीर है अगर तो उसको ठीक करेगा, मन को शांत करेगा, हमारा जो कंसंट्रेशन पावर है जिसको एकाग्रता कहते हैं उसको ऊपर उठाएगा, ठीक है। तो ये लाभ पहुंचाता है। इसके बाद है आज्ञा चक्र, ये छठे नंबर का चक्र है, टोटल सात थे ना, तो ये छठे नंबर का। ये क्या है, जो हमारी आंख होती है, देखो हमारी जो आईब्रो होती है, एक आईब्रो दूसरे आईब्रो, इसके बीच में जो हमारा जो जहाँ पे हम टीका लगाते हैं, तिलक लगाते हैं, इस भौं के बीच वाला हिस्सा होता है। तो आज्ञा चक्र जो है ये पांच चक्रों की भांति सुषुम्ना नाड़ी पर दोनों भौहों के मध्य में होता है और मस्तिष्क के मध्य में होता है, ठीक है, मस्तिष्क के मध्य में। और सांकेतिक रूप से जो हमारा स्थूल शरीर है इसमें ये जो चक्र है ये मस्तिष्क गुहा जाल के निकट होता है। और इसके, इससे क्या लाभ होंगे, तो इसको लाभ देखते हैं। इसकी साधना की विधि वही है जो मैंने आपको सब, सब में बताया, सब में आप एक ही पॉइंट लिख दोगे साधना की विधि में, सब चलेगा, ठीक है। लाभ क्या है, लाभ सबके अलग अलग है, तो लाभ आपको याद रखना है। देखिए शारीरिक और मानसिक दोषों को ठीक करेगा ये, और जो हमारी पीनियल जो ग्रंथि होती है उसको ठीक करेगा, जो स्राव होता है रक्त स्राव वगैरह अगर कुछ ऐसा है इंटरनल तो उसको ठीक करेगा। अगर ये चक्र जागृत हो जाता है तो हमारे मन को संतुलित करेगा, ठीक है, हमारे हार्मोन्स को संतुलित करेगा, हमारे मन को स्थिर बनाएगा, बिल्कुल शांत बना देगा, हमारी दिव्य दृष्टि हो जाएगी, दूर की भी चीज़ों को हम सुन पाएंगे, समझ पाएंगे, ठीक है। हमारी जो अतीन्द्रिय हैं उसके द्वार खुल जाएंगे, बुद्धि, स्मृति, एकाग्रता, इन सब चीज़ों में फ़ायदा होगा हमको। लास्ट चक्र है जो हमारे ब्रेन मतलब मस्तिष्क के ऊपर होता है, ठीक है, सबसे ऊपरी भाग में, जैसे मान लीजिए ये आपका हेड है, सिर है, ऊपरी भाग में जो होता है, तो ये सुषुम्ना नाड़ी का अंतिम छोर होता है और मस्तिष्क का ऊपरी भाग होता है, ठीक है। ये द्वंद्व रहित चक्र है, शून्य तत्व प्रधान है, यहाँ पे कुछ भी नहीं रहेगा। और अगर कोई व्यक्ति इसको जागृत कर लेता है तो वो परम ब्रह्म को प्राप्त कर लेगा एक तरह से, ये समझिए। भगवान शिव का स्थान इसको माना गया, इतना ज़्यादा महत्व दिया गया है, ठीक है। ये जो जागृत कर लेते हैं जो, वो मतलब बहुत सर्वोच्च ज्ञानी हो जाएंगे, आप ऐसा मान लो, उनको बहुत ज्ञान हो जाएगा। साधना विधि सेम है, पद्मासन में बैठना है, अपनी सांस को अवलोकन करना है, 2 से 3 मिनट 5 मिनट हमें प्रैक्टिस करनी है, फिर उसके बाद दोहराना है। कुछ इन सब के ना कुछ मंत्र होते हैं, उन मंत्रों का भी जाप करना होता है, ठीक है। अब इसके लाभ क्या होंगे, तो देखिए इसका अभ्यास अगर हम करेंगे तो ऐसी स्थिति बनने लगेगी कि साधक जो है ऐसा अनुभव करेगा, ऐसा फील करेगा कि ना अब शरीर है और ना मन है, शरीर और मन बिल्कुल भी कुछ नहीं है उसके पास, केवल केवल चेतना मात्र है, केवल वो आत्मा मात्र है। सिद्ध पुरुष जो होते हैं ना, उनको ऐसा अनुभूति होती है, ठीक है, और वो अपने आप को जो सिद्धि है और जो संसार है उसके चक्र से, बंधन से मुक्त पाएंगे। एक तरह से आप उसे त्रिकालदर्शी मान लो, आप उसको मोक्ष प्राप्त करने वाला व्यक्ति मान लो कि उसे मोक्ष प्राप्त हो गया। संसार की जो दुख सुख और ये जो मोह माया पीड़ा, इन सब से बाहर निकल जाएगा वो व्यक्ति, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा। देखो चैप्टर मुश्किल, अगर आप बुक पढ़ोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आएगी। वीडियो देखने के बाद अगर आपको तभी भी समझ में नहीं आया तो ये तो है भाई कुछ तो समझ में आया होगा, पहले तो आपको ये भी नहीं आएगा समझ में। तो 2 से 3 बार पढ़ो, वीडियो को देखो और समझने की कोशिश करो। सब्जेक्ट थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि लैंग्वेज इसमें टफ है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।